नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। CASS Classes की करंट अफेयर सीरीज में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि मेरा पूरा CASS Classes का परिवार अच्छा होगा, जबरदस्त तरीके से आने वाले SSC RRB के पेपर्स की तैयारी भी कर रहे होंगे। प्यारे साथियों, आपकी उसी तैयारी को और बेहतरीन बनाने के लिए मैं आपके सामने बहुत ही जबरदस्त प्रश्नों की एक फौज आपके सामने लेके आया हूं। तो सबसे पहले हम इस सीरीज में सबसे पहले करंट अफेयर का जिक्र करेंगे और करंट अफेयर के बाद में हम वो स्टेटिक जीके के क्वेश्चन पढ़ेंगे जिसमें से बहुत कम क्वेश्चन आपको आते हैं और जो प्रत्येक बार एग्जाम्स में पूछे भी जाते हैं, जो बहुत बार एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, आप मेरे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो आए वो वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। बेल आइकन भी दबा लेना और वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के पास में वीडियो को भेजना। तो आज का अपना जो दोस्तों पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन क्या है वो सुने। हाल ही में बथुकम्मा पुष्प उत्सव त्योहार की शुरुआत कहां हुई है? क्वेश्चन क्या है वो मैं लिखूंगा, क्वेश्चन क्या है वो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। क्वेश्चन क्या है तो क्वेश्चन क्या है वो एक बार आप समझने की कोशिश करें। हाल ही में अपने पास में आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन ये है कि हाल ही में, हाल ही में बथुकम्मा, बथुकम्मा पुष्प उत्सव, बथुकम्मा पुष्प उत्सव की शुरुआत कहां हुई है? बथुकम्मा पुष्प उत्सव की शुरुआत कौन से राज्य में हुई है? तो दोस्तों हाल ही के अंदर जो बथुकम्मा पुष्प उत्सव है, हाल ही में बथुकम्मा, बथुकम्मा जो पुष्प फेस्टिवल है, फ्लावर फेस्टिवल है, इसकी शुरुआत कौन से राज्य में हुई है? तो आप बता देना दोस्तों, इसकी शुरुआत तेलंगाना के अंदर हुई है, तेलंगाना के अंदर। और ये जो फेस्टिवल है दोस्तों, ये सात दिन ये फेस्टिवल चलने वाला है और सभी देशवासियों को या तेलंगाना वासियों को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने या जो भी लोग तेलंगाना के पूरे भारत में रहते हैं उनको शुभकामनाएं भी दी है। क्वेश्चन ये है कि प्यारे साथियों, हाल ही के अंदर बथुकम्मा पुष्प उत्सव, हाल ही में बथुकम्मा जो पुष्प उत्सव है इसकी शुरुआत कौन से राज्य के अंदर हुई है? तो तेलंगाना के अंदर हुई है। ये फेस्टिवल पूरा सात दिन चलने वाला है और इस फेस्टिवल की प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने सभी को शुभकामनाएं भी दी है। लेकिन दोस्तों जिक्र तेलंगाना का आया है तो भारत का सबसे आखिरी जो राज्य बना था, सबसे लास्ट में जो राज्य बना है वो तेलंगाना है। और तेलंगाना दोस्तों कब बना था? तो दो जून दो हज़ार चौदह के अंदर तेलंगाना बना था। तेलंगाना सबसे लास्ट में किससे अलग होके बना था? तो प्यारे साथियों आप बताएंगे आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना था। दोस्तों ये तेलंगाना जिसकी राजधानी क्या है तो आप बताएंगे हैदराबाद। और ये हैदराबाद दोस्तों कौन सी नदी के ऊपर है? तो आप बताएंगे मूसी नदी के ऊपर। लेकिन तेलंगाना के मुख्यमंत्री का जिक्र करें दोस्तों, मुख्यमंत्री कौन है?
तो के चंद्रशेखर, के चंद्रशेखर राव, के चंद्रशेखर राव दोस्तों ये तेलंगाना का मुख्यमंत्री है। और तेलंगाना के गवर्नर के बारे में पढ़ें कि गवर्नर कौन है, तो दोस्तों तमिलिसाई सुंदरराजन, तमिलिसाई सुंदरराजन ये तेलंगाना का गवर्नर है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सुंदरराजन, तमिलिसाई सुंदरराजन ये तेलंगाना का गवर्नर है। एकदम बेहतरीन क्वेश्चन है, बेहतरीन शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, पर्सन क्या है, क्वेश्चन एक बार मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, कोई बात नहीं है, आप साथ के साथ में पॉइंटों को अच्छे तरीके से नोट करते चलिएगा, जो SSC (CGL) तक आपको बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होगी ये वीडियो। प्यारे साथियों, क्वेश्चन ये है कि हाल ही में जो बथुकम्मा, बथुकम्मा जो फेस्टिवल है, पुष्प उत्सव है, इसकी शुरुआत कौन से स्टेट में हुई है? तो दोस्तों आप बताएंगे तेलंगाना के अंदर इसकी शुरुआत हुई है। इसकी शुरुआत किसने की है? नरेंद्र मोदी, सॉरी नरेंद्र मोदी ने नहीं की, तेलंगाना में ये प्रत्येक साल मनाया जाता है, लेकिन नरेंद्र मोदी ने शुभकामना दी है। तेलंगाना का जिक्र आया तो मैंने बताया कि तेलंगाना भारत का सबसे आखिरी राज्य बना है, 2 जून 2014 के अंदर बना है। तेलंगाना दोस्तों आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना है। ये तेलंगाना जिसकी राजधानी हैदराबाद है, जो मूसी नदी के किनारे है। तेलंगाना जिसका मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव है, और ये तेलंगाना जिसका गवर्नर तमिलिसाई सुंदरराजन है, जो पुदुचेरी का उपराज्यपाल भी है, पुदुचेरी का उपराज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे दिया जाएगा? अपने पास में एक दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार। इस दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो अपने पास में एक अभिनेत्री है जिसका नाम है दोस्तों आशा पारेख। आशा पारेख, इस अभिनेत्री को दिया जाएगा, आशा पारेख, जिसका जन्म 1942 में हुआ था, ध्यान रखना। हाल ही में दोस्तों दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया जाएगा? तो दोस्तों आप बता देना दादा आशा पारेख को दिया जाएगा। और ये कौन से साल का पुरस्कार है? 2022 का है। लेकिन इससे पहले 2021 का जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था दोस्तों, वो किसे मिला हुआ था? तो आप बताएंगे रजनीकांत को मिला हुआ था, रजनीकांत को। ये जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार है साथियों, ये भारतीय सिनेमा का, इंडियन सिनेमा का सर्वोच्च पुरस्कार है। भारतीय सिनेमा का सर्वोच्च पुरस्कार है दादा साहब फाल्के पुरस्कार, जो 2022 को किसे दिया जाएगा? तो आशा पारेख को दिया जाएगा, आशा पारेख को। और आशा पारेख को ये कौन से नंबर का मिलेगा? तो बावनवें नंबर का मिलेगा। इससे पहले इक्यावनवें नंबर का 2021 में रजनीकांत को मिला था। लेकिन भारतीय सिनेमा जगत का जो सर्वोच्च पुरस्कार है जिसका नाम दादा साहब फाल्के पुरस्कार है, इस दादा साहब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत दोस्तों 1969 में हुई थी। और पहला किसे मिला था? तो दोस्तों देविका रानी को, देविका रानी को पहला दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था। ये घोषणा किसने की है? तो अनुराग जो ठाकुर है ना, अनुराग ठाकुर, अनुराग ठाकुर है, उस अनुराग ठाकुर ने इसकी घोषणा की है। अनुराग, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने घोषणा की है कि जो बावनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार है वो किसा, किसे दिया जाएगा? आशा पारेख, जिसका जन्म 1942 में हुआ था, जिसको उन्नीस सौ बानवे के आसपास पद्मश्री पुरस्कार भी मिला था, ठीक है। और ध्यान रखना 2022 का इनको पुरस्कार मिलेगा। दादा साहब फाल्के पुरस्कार भारतीय सिनेमा का सर्वोच्च पुरस्कार है, जिसकी शुरुआत 1969 में हुई थी। 1969 में यह पहला दादा साहब फाल्के पुरस्कार है, ये किसे दिया गया था? तो प्यारे दोस्तों देविका रानी को दिया गया था। यहां तक मेरे भाई और बहनों को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए, किसी प्रकार की एक परसेंट दिक्कत नहीं होनी चाहिए। साथ के साथ में इन पॉइंटों को नोट किए कीजिए और नोट नहीं करते हैं तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं आगे बढ़ता हूं। बहुत जबरदस्त तरीके से अपन पढ़ रहे हैं, बहुत ही शानदार तरीके से एक एक पॉइंट का अध्ययन करते हुए चल रहे हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना, जितने भी स्टूडेंट देखते हैं वो लाइक जरूर करना वीडियो को, जितने भी स्टूडेंट हैं वो लाइक करना प्लीज, ये रिक्वेस्ट आपसे। देखें नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, किस राज्य के मंत्रिमंडल ने प्राथमिक स्कूलों के बच्चों को ट्विटर, बच्चों के लिए ट्विटर योजना को मंजूरी दी है? किस राज्य के मंत्रिमंडल ने? दोस्तों क्वेश्चन ये है कि किस राज्य के मंत्रिमंडल ने, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य के मंत्रिमंडल ने, किस राज्य के मंत्रिमंडल ने राज्य के प्राथमिक स्कूलों को, राज्य के प्राथमिक, राज्य के प्राथमिक स्कूलों में, राज्य के प्राथमिक स्कूलों में ट्विटर योजना, ट्विटर, ट्विटर, ट्विटर नहीं, ट्यूटर योजना, ट्यूटर योजना को मंजूरी दी है। मतलब बच्चे जो छोटे बच्चे हैं ना, जिसकी एज तीन से, तीन से छह साल तक है, जो बच्चे छोटे हैं जिनकी एज तीन से छह साल तक है, उनकी बुद्धि को विकसित करने के लिए, उनकी, उनके माइंड को विकसित करने के लिए ये योजना चलाई है, ट्विटर योजना, ट्विटर योजना, ट्विटर नहीं ट्विटर। और इस योजना की शुरुआत दोस्तों कहां पर की गई है, कौन से राज्य के अंदर की गई है, तो आप बताएंगे हिमाचल प्रदेश के अंदर की गई है। क्वेश्चन क्या है वो एक बार आप समझने की कोशिश कीजिए, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है साथियों। क्वेश्चन ये है कि किस राज्य के मंत्रिमंडल ने हाल ही में राज्य के प्राथमिक स्कूलों में ट्विटर योजना को मंजूरी दी है या लागू करने के लिए फैसला लिया है, ध्यान रखना। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश के मंत्रिमंडल ने, हिमाचल प्रदेश के मंत्रिमंडल, अब जिक्र हिमाचल प्रदेश का आया है तो ध्यान रखना हिमाचल प्रदेश 1971 में बना था। हिमाचल प्रदेश के सीएम का जिक्र करें तो दोस्तों जयराम ठाकुर, जयराम ठाकुर ये हिमाचल प्रदेश का मुख्यमंत्री है। और गवर्नर का बात करें, गवर्नर कौन है, तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश का गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। ये राजेंद्र विश्वनाथ जो अर्लेकर है ना, ये हिमाचल प्रदेश का गवर्नर है। और ये मुख्यमंत्री का जिक्र किया जाए तो जयराम ठाकुर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में मेडागास्कर में भारत का नया राजदूत कौन बना है? भाई एक अपने पास में हिंद महासागर पड़ता है, हिंद महासागर, और दोस्तों उस हिंद महासागर में इंडियन ओशियन में एक कंट्री पड़ता है जिसका नाम है मेडागास्कर। एक द्वीप भी है और इस मेडागास्कर द्वीप के ऊपर ही दोस्तों एक अपने पास में देश स्थित है। ये जो द्वीप है ना, ये विश्व का चौथा बड़ा द्वीप है मेडागास्कर।
लेकिन इस मेडागास्कर में भारत का राजदूत कौन बना है, भारत का नया राजदूत कौन बना है? क्वेश्चन तो बहुत बढ़िया है, तो क्वेश्चन कौन कौन बना है तो आप बता देना दोस्तों, बंडारू, बंडारू इसका नया राजदूत कौन बना है तो आप बताएंगे बंडारू, बंडारू विल्सन बाबू, बंडारू विल्सन, विल्सन बाबू, विल्सन बाबू ये नया राजदूत बना है। क्वेश्चन क्या है वो एक बार समझने की कोशिश कीजिए। हिंद महासागर में स्थित देश मेडागास्कर या मेडागास्कर में भारत का नया राजदूत कौन बना है? तो मेडागास्कर जो देश पड़ता है उसमें भारत का नया राजदूत कौन बना है? तो बंडारू विल्सन बाबू बना है। मेडागास्कर जो हिंद महासागर में स्थित एक द्वीप भी है, एक देश भी है। और ये जो मेडागास्कर है दोस्तों, ये विश्व का चौथा बड़ा द्वीप है। विश्व का फोर्थ बिगेस्ट जो आइलैंड है ना, वो दोस्तों मेडागास्कर ही है। मेडागास्कर विश्व का चौथा बड़ा द्वीप कौन सा है? मेडागास्कर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूं। बहुत जबरदस्त तरीके से अपन सीख रहे हैं, एक एक पॉइंट को बड़ी बारीकी से पढ़ते चल रहे हैं। बीपीसीएल ने हाल ही में किस देश की कंपनी पेट्राब्रोस के साथ में समझौता किया है? क्वेश्चन क्या है वो देखें भाई। एक अपने पास में भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड है, बीपीसीएल। इस बीपीसीएल ने किस देश की कंपनी, किस देश की कंपनी, बीपीसीएल ने किस देश की कंपनी, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जैसा मैं बोल रहा हूं वैसा ही लिखना है। बीपीसीएल ने, बीपीसीएल ने किस देश की कंपनी पेट्रो, पेट्रोब्रास, पेट्रोब्रास के साथ में समझौता किया है? तो पेट्रोब्रास के साथ में समझौता किया है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। अब समझौता क्यों किया है दोस्तों? तो कच्चे छे, कच्चा जो तेल होता है ना, कच्चे तेल, उस, उन कच्चे तेलों के सोर्स के साथ में, मतलब समझौते के कच्चे तेल जो होते हैं ना, कच्चे तेल, कच्चा जो तेल होता है उसके अनेक सोर्स की जो गतिविधियां होती है ना, विधियां होती है, मतलब कच्चे तेल के सोर्स पता लगाने के लिए कि यहां इस क्षेत्र में कच्चा तेल मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस प्रकार से कच्चे तेल की, कच्चा जो तेल होता है उसके सोर्स की विधियों को जानने के लिए या कच्चे तेल के सोर्स पता लगाने के लिए, कच्चे तेल के सोर्स का पता लगाने के लिए, तो ध्यान रखना ये, अ, समझौता हुआ है। और हाल ही में बीपीसीएल ने किस देश की कंपनी पेट्राब्रोस के साथ में समझौता किया है? तो दोस्तों ये पेट्राब्रोस जो कंपनी है ना, ये ब्राजील की कंपनी है। और ब्राजील दोस्तों दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। और दोस्तों ब्राजील का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो आप बता देना रियो ब्राजील का सबसे बड़ा नगर है, जहां पर 2016 में ओलंपिक हुआ था। लेकिन अब अपने पास में क्वेश्चन आता है कि ये बीपीए, बीपीसीएल है, इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ बावन में। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो प्यारे साथियों आप बता देना बीपीसीएल जिसके मु-, जिसका मुख्यालय मुंबई में है। यहां तक किसी भी बच्चे को कोई डाउट, डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट करके पूछो। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य के मंत्रिमंडल ने राज्य में प्राथमिक स्कूलों में ट्यूटर योजना को मंजूरी दी है? हिमाचल प्रदेश। हिंद महासागर में स्थित मेडागास्कर में भारत का नया राजदूत कौन बना है? बंडारू विल्सन बाबू बना है। बीपीसीएल किस देश की कंपनी, बीपीसीएल ने किस देश की कंपनी पेट्रा पेट्रोब्रोस के ब्रास के साथ में समझौता किया है? तो दोस्तों ब्राजील, ब्राजील। और बीपीसीएल की स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी, जिसका मुख्यालय मुंबई में है। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चनों की तरफ बढ़ता हूं। बहुत ही शानदार तरीके से अपन पढ़ रहे हैं, बहुत ही जबरदस्त तरीके से एक एक पॉइंट को क्लियर करते चल रहे हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लग रही है तो वीडियो को साथ के साथ में शेयर करते रहना। चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम किसके नाम पर रखा गया है? पहले घोषणा की गई थी, पहले घोषणा की गई थी, अब इसका नाम कर दिया गया। जो चंडीगढ़ एयरपोर्ट है ना दोस्तों, चंडीगढ़ वाला जो एयरपोर्ट है, चंडीगढ़ एयरपोर्ट, चंडीगढ़ जो एयरपोर्ट है दोस्तों, उस चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नामकरण किसके नाम पर किया गया है? तो दोस्तों चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल के क्या कर दिया गया? तो शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट कर दिया गया। चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल के दोस्तों क्या कर दिया गया? शहीद भगत सिंह। चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट कर दिया गया। लेकिन दोस्तों जिक्र चंडीगढ़ एयरपोर्ट का करें तो ये जो चंडीगढ़ एयरपोर्ट है, इस चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर जो इंटरनेशनल उड़ानें हैं ना, इंटरनेशनल उड़ानें, ये इंटरनेशनल उड़ानों की शुरुआत चंडीगढ़ एयरपोर्ट से 2015 में हुई थी, ये आप ध्यान रखिएगा। शहीद भगत सिंह के नाम पर किया है और किसने किया है? तो दोस्तों नरेंद्र मोदी ने किया है। ये समझौता पहले हरियाणा और पंजाब के बीच में हो चुका था, इसके नाम बदलने का प्रस्ताव केंद्र सरकार के पास में भेजा गया था। नरेंद्र मोदी ने इसके ऊपर हाँ कर दी, नाम बदला जा चुका है। हाल ही में रेलटेल कॉरपोरेशन का नया अध्यक्ष व एमडी कौन बना? हाल ही में दोस्तों क्वेश्चन ये है कि हाल ही में रेलटेल, रेलटेल जो कॉरपोरेशन है, कॉरपोरेशन, उस रेलटेल कॉरपोरेशन का नया अध्यक्ष, रेलटेल कॉरपोरेशन का नया अध्यक्ष व एमडी कौन बना है? रेलटेल कॉरपोरेशन का नया अध्यक्ष व एमडी कौन बना है? तो दोस्तों संजय कुमार, संजय कुमार। क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। क्वेश्चन क्या है तो दोस्तों आप बता देना, क्वेश्चन ये है कि हाल ही में रेलटेल कॉरपोरेशन का नया अध्यक्ष, कम, रेलटेल कॉरपोरेशन कंपनी का नया अध्यक्ष व एमडी कौन बना है? संजय कुमार। दोस्तों ये जो रेलटेल कंपनी है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो आप बताते ना 2000 में इसकी स्थापना हुई थी, 2000 में रेलटेल कंपनी, जिसका वर्तमान में नया अध्यक्ष व एमडी कौन बना है? संजय कुमार बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहां पर गोलमेज सम्मेलन को संबोधित किया है? हाल ही में दोस्तों केंद्रीय मंत्री, हाल ही में सेंट्रल मिनिस्टर, केंद्रीय मंत्री, हाल ही में दोस्तों केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने, हाल ही में दोस्तों केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहां पर, कहां पर गोलमेज सम्मेलन को संबोधित किया है? गोलमेज जो सम्मेलन है ना, उस गोलमेज सम्मेलन को संबोधित किया है, गोलमेज सम्मेलन को संबोधित किया है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हाल ही में केंद्रीय मंत्री, हाल ही में केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहां पर गोलमेज सम्मेलन को संबोधित किया है? तो दोस्तों अमेरिका के अंदर संबोधित किया है, अमेरिका के अंदर। लेकिन अपने पास में अब गोलमेज सम्मेलन का जिक्र आया है तो जब भारत ब्रिटिशों का गुलाम था, ब्रिटिशों का गुलाम था, उस समय भी दोस्तों ये गोलमेज सम्मेलन हुए थे। पहला गोलमेज सम्मेलन 1931 में, दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1932 में और तीसरा गोलमेज सम्मेलन 1933 में। ये कहाँ हुए थे? तो इंग्लैंड, लंदन में हुए थे। महात्मा गांधी ने कौन से सम्मेलन में हिस्सा लिया था? तो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में। तीनों व्यक्तियों में हिस्सा किस व्यक्ति ने लिया था? तो भीमराव अंबेडकर ने तीनों व्यक्तियों हिस्सा लिया था। लेकिन जब लंदन में गोलमेज सम्मेलन चल रहे थे उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो आप बताएंगे लॉर्ड इरविन। लॉर्ड इरविन इस समय भारत का गवर्नर जनरल था। और जब दोस्तों लंदन में गोलमेज सम्मेलन चले हुए थे तो उस समय यहाँ का प्राइम मिनिस्टर कौन था? लंदन का पीएम कौन था? मतलब इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो Ramsay, Ramsay, Ramsay MacDonald, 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 ये भाई साहब यहाँ का प्रधानमंत्री हुआ करता था। रैमसे मैकडोनाल्ड कह दे या रैमसे मैकडोनाल्ड कह दे, जब ब्रिटेन में या लंदन में गोलमेज सम्मेलन चले हुए थे उस समय यहाँ का प्राइम मिनिस्टर हुआ करता था। नेक्स्ट पॉइंट, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हाल ही में एक नया संगठन बना है दोस्तों, हाल ही के अंदर एक नया संगठन बना है, नया संगठन, और वो संगठन जिसका नाम क्या है तो आप बताएंगे Asia Pacific all alliance, Asia Pacific, Asia Pacific, Pacific all alliance, Asia Pacific all alliance, Asia Pacific all alliance, ये नया संगठन बना है, एक नया संगठन बना है दोस्तों एशिया पैसिफिक ऑल अलायंस। इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं? तो इसमें शामिल है भारत, इसमें शामिल, शामिल है अपने पास में नेपाल, इसमें दोस्तों शामिल है अपने पास में कौन सा देश? बांग्लादेश, और इसमें दोस्तों अपने पास में श्रीलंका। ये चार देश इसके अंदर शामिल हैं, जिसमें भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश और Nepal. Asia Pacific all alliance के नाम से एक नया ग्रुप बना है और उस ग्रुप में चार देश शामिल हैं, जिसमें नाम आता है भारत का, नेपाल का, बांग्लादेश का और श्रीलंका का। यहां तक मेरे साथियों को किसी भी प्रकार का दिक्कत है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंटों का रिप्लाई करूंगा। और नहीं है किसी प्रकार की दिक्कत, सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करना, ज्यादा से ज्यादा। अब हम उन प्रश्नों का जिक्र करेंगे जो एग्जाम के हिसाब से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जो प्रत्येक एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और जो आपको बहुत कम आते हैं, ठीक है। तो मेरे साथ में बने रहना, बहुत शानदार तरीके से अपन करंट अफेयर पढ़ रहे हैं दोस्तों, बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ रहे हैं। उसके बाद देखें, क्वेश्चन ये है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य का नाम आपने सुना होगा दोस्तों। भाई क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि विजयनगर जो साम्राज्य है ना दोस्तों, विजयनगर साम्राज्य, इस विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो आप बता देना दोस्तों, हरिहर, हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। हरिहर और बुक्का ने कब की थी दोस्तों? 1336 में की थी। 1336 में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का ने की थी, 1336 में की थी। और कौन से वंश की शुरुआत की थी दोस्तों? तो संगम वंश की शुरुआत की थी। लेकिन विजयनगर साम्राज्य जिसकी राजधानी कौन सा शहर हुआ करता था? हम्पी। हम्पी शहर हुआ करता था, हम्पी। और ये हम्पी दोस्तों कहाँ है? तो आप बताएंगे कर्नाटक में। और दोस्तों ये हम्पी कौन सी नदी के ऊपर है? तो आप बता देना तुंगभद्रा नदी के ऊपर है, तुंगभद्रा। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का ने की थी, 1336 में की थी। संगम वंश की शुरुआत की थी विजयनगर साम्राज्य जिसकी राजधानी हम्पी है, हम्पी जो कर्नाटक में है, जो तुंगभद्रा नदी के किनारे है। औरंगजेब ने मोती मस्जिद का निर्माण कहाँ करवाया था? ओ सॉरी, औरंगजेब नहीं, शाहजहां। क्वेश्चन ये है कि शाहजहां ने, शाहजहां ने, शाहजहां ने मोती मस्जिद का निर्माण कहाँ करवाया था? तो दोस्तों शाहजहां ने मोती मस्जिद का जो निर्माण करवाया था ना, वो आगरा के लाल किले में करवाया था। आगरा के लाल किले के अंदर, आगरा के लाल किले में मोती मस्जिद बनवाई थी। लेकिन दोस्तों इसका बेटा हुआ करता था औरंगजेब, शाहजहां का बेटा जिसका नाम था औरंगजेब। इस औरंगजेब ने मोती मस्जिद कहाँ बनवाई थी? तो दिल्ली के लाल किले में बनवाई थी, दिल्ली के लाल किले में। क्लियर है ना? यहां तक क्लियर रखिएगा। विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? वर्ल्ड के अंदर विश्व में जो सर्वाधिक भाषा बोली जाती है, विश्व की सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा, विश्व की सर्वाधिक बोले जाने वाली जो भाषा है ना दोस्तों, वो कौन सी है? तो आप बताएंगे चीनी, चीनी मंदारिन, ये विश्व में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली लैंग्वेज है। उसके बाद में दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले, नाम सुना होगा आपने, गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु का नाम है। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन होते थे? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले ही थे। और गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो Mahadev Govind, M G Ranade, M G Ranade कह सकते हैं। एम जी रानाडे मतलब इसका पूरा नाम है महादेव गोविंद रानाडे। महात्मा गांधी जिसके राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक गुरु एम जी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे। ठीक है, भारत में डाक टिकट किसके शासनकाल में शुरू हुआ था? भारत में डाक टिकट की शुरुआत किसने की थी? भैया भारत में डाक टिकट की जो शुरुआत हुई थी ना, वो किसके शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। भारत में डाक टिकट की जो शुरुआत हुई थी वो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में भारत में डाक टिकट की शुरुआत हुई थी। अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है, किसी को किसी प्रकार का बक-, प्रॉब्लम नहीं है। देखो यहां पर जो पढ़ाई होती है ना वो बिना बकवासबाजी के होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चनों की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उनकी तरफ हम बढ़ेंगे। बहुत ही शानदार तरीके से आप पढ़ रहे हो, बहुत ही जबरदस्त तरीके से, बहुत ही शानदार तरीके से आप एक एक पॉइंट का बहुत जबरदस्त तरीके से अध्ययन कर रहे हैं, बहुत शानदार तरीके से पढ़ रहे हैं। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कलकत्ता हाईकोर्ट कब बना था? देश का, देश का पहला हाईकोर्ट दोस्तों कलकत्ता हाईकोर्ट है। और ये जो कलकत्ता हाईकोर्ट है ना, क्वेश्चन ये है कि कलकत्ता जो हाईकोर्ट है, कलकत्ता जो हाईकोर्ट है ये कब बना था? तो दोस्तों अठारह सौ बासठ में। और हाईकोर्ट का वर्णन कौन से अनुच्छेद में मिलता है? तो अनुच्छेद 214 में, आर्टिकल 214 के अंदर, आर्टिकल 214 के अंदर वर्णन मिलता है किसका? तो हाईकोर्ट का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, कलिंग पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? कलिंग जो पुरस्कार है ना, कलिंग पुरस्कार दोस्तों, ये कलिंग पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है, यूनेस्को के द्वारा। और यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में। और पेरिस कहाँ है? फ्रांस में। और फ्रांस कहाँ है? तो आप बताएंगे यूरोप में, पश्चिमी यूरोप में, वेस्टर्न यूरोप के अंदर स्थित है। राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, अरे क्या है, राष्ट्रीय गान प्रथम बार कब गाया गया था? जो राष्ट्रीय गान है ना अपना राष्ट्रीय गान, ये राष्ट्रीय गान पहली बार कब गाया गया था? तो 27 दिसंबर 1911 में गाया गया था। कौन से अधिवेशन में गाया गया था? तो दोस्तों कलकत्ता में। और इस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? पंडित बिशन नारायण दत्त। पंडित बिशन नारायण दत्त ये इस अधिवेशन के अध्यक्ष हुआ करते थे। यहां तक आपको कोई भी किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंटों का रिप्लाई करूंगा। और यदि डाउट नहीं है तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करना। आज हम सुबह के करंट अफेयर में इतना ही पढ़ेंगे, कल हम मिलेंगे बहुत ही शानदार तरीके से मिलेंगे, बहुत ज़बरदस्त तरीके से। तो आप मेरे साथ में बने रहना, अपना प्यार और सहयोग मेरे साथ में लगातार बरकरार रखना, बहुत ज़बरदस्त पढ़ेंगे, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।